वागे ते आपका CADCAM CA Learning Solutions पे YouTube चैनल पे स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आप लोग ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यूटूब पे रखे सर्च किजिए CADCAM CA Learning Solutions और यहाँ पे सब्सक्राइब बटन होगा इसे प्रेस कर भी जिए इस सीरीज में हम लोग NX में sketching कैसे किया जाता है and multiple sketches को कैसे fully constraint करना है वो देखें कि so first हमारा जिए जो right side में है यह sketch है और इसमें आप देख सकते हो simple lines है ने आरक है यहाँ पे और रेट सो start new Units यहाँ पे आप मिलिमीटर सेट कर दो आपको अगर rename करना है sketch को सो यहाँ पे आप rename कर सकते हो sketch one and okay now sketch कोई भी आप एक plane select कर सकते हो and okay अब अगर आपको इस environment में sketching नहीं करना only sketch environment चाहिए so more में जाके आप यहाँ पे opening sketch task environment भी कर सकते है all right अब देखो यहाँ पे यह जो zero zero point है यह किसी भी पॉइंट पर आना चाहिए okay so यह जो left corner है यहाँ पर मैं 00 select कर रहा हूँ and then अब देखो 40 30 का line है so simple profile यहाँ पर हमें input mode जो है वो parameter चाहिए क्योंकि हम लोग directly values input कर सकते हैं so start from 00 नेक्स्ट यहाँ पर लेंथ होगा हमारा 40 एंटर एंगल सेम ही रहेगा 90 सो एंटर कर दीजिए अब देखो यहाँ पर line create हो गया next हमारा यह जो है 30 का line है एंगल जीरो ही रहेगा सो double enter करने के बाद आप middle button press कर सकते हो के सो आपका जो line है double जो आपका scroll button है उसे press करोगे तो stop हो जाएगा similarly second direction में 50 and 20 आप line draw कर सकते हो सो profile 50 double enter then 20 double enter and scroll button को press कर सकते हो ताकि यह tool stop हो जाए अब यहाँ पर हमारे पास आर्क है जो कि आर 20 का है ओके सो आर्क फरस्टाइब सेलेक्ट करना है आर्क वाइट्री पॉइंट्स फर्स पॉइंट सेकेंड पॉइंट ओके रेडियस डाइरेक्ली आप इंपूट कर दो पारामेटर 20 कि सोरी रेडियस 20 एंड एंड एंटर है ओके सो यह आपका स्केच हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हो जितने डायमेंशन गिवन है उसमें ही आपका स्केच फुली कंस्टेंट हो रहा है ओके हुआ है